नमो नमः। आज हम इस कक्षा में सीखेंगे कि माँ लक्ष्मी का पूजन किस प्रकार करना चाहिए। जैसे अभी दिवाली आ रही है तो दीपावली के दिन सभी लोग अपने घरों में माँ लक्ष्मी का पूजन करते हैं, अर्चन करते हैं। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप अपने घर में ही स्वयं किस प्रकार से माँ लक्ष्मी का पूजन एक विधिवत तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो माँ लक्ष्मी पूजन और बहुत ही शुद्ध और मतलब सरल तरीके की पुस्तक आती है नित्य कर्म पूजा प्रकाश, उसमें से आप ये पूजन निकाल सकते हो, ठीक है। नित्य कर्म पूजा प्रकाश उसको आप खरीद लो। उसके बाद में भगवती महालक्ष्मी चल एवं अचल, दृश्य एवं अदृश्य सभी संपत्तियों, सिद्धियों एवं निधियों की अधिष्ठात्री साक्षात नारायणी है। भगवान श्री गणेश सिद्धि बुद्धि के एवं शुभ और लाभ के स्वामी ही तथा सभी अमंगलों एवं विघ्नों के नाशक है। ये सत बुद्धि प्रदान करने वाले हैं, अतः इनके समवेत पूजन से सभी कल्याण, मंगल एवं आनंद प्राप्त होते हैं। इसलिए भगवान गणपति और माँ लक्ष्मी का पूजन हम लोग करते हैं। कार्तिक कृष्ण अमावस्या को भगवती महालक्ष्मी एवं भगवान गणेश की नूतन प्रतिमाओं का प्रतिष्ठा पूर्वक विशेष पूजन किया जाता है। पूजन के लिए किसी चौकी अथवा कपड़े के पवित्र आसन पर गणेश जी के दाहिने भाग में माता महालक्ष्मी को स्थापित करना चाहिए, ठीक है ना। गणेश जी के कौन से भाग में? दाहिने भाग में, ठीक है, महालक्ष्मी को स्थापित करना चाहिए। पूजन के दिन घर को स्वच्छ कर पूजन स्थान को भी पवित्र कर लेना चाहिए। यानी जहां हम पूजन करने वाले हैं सबसे पहले उस स्थान को बिल्कुल झाड़ू पोछा लगा करके बिल्कुल स्वच्छ बिल्कुल स्वच्छ कर लेना चाहिए और स्वयं भी पवित्र होकर श्रद्धा भक्ति पूर्वक सायंकाल में इनका पूजन करना चाहिए। मूर्तिमयी महालक्ष्मी जी के पास ही किसी पवित्र पात्र में केसर युक्त चंदन से अष्टदल कमल बनाकर उस पर द्रव्य लक्ष्मी यानी रुपयों को भी स्थापित करके एक साथ ही दोनों की पूजा करनी चाहिए। पूजन सामग्री को यथास्थान रख ले। सर्वप्रथम पूर्वाभिमुख अथवा उत्तराभिमुख हो आचमन, पवित्र धारण, मार्जन, प्राणायाम कर अपने ऊपर तथा पूजा सामग्री पर निम्न मंत्र पढ़कर जल छिड़के। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि हमें सारी पूजा की सामग्री जो है उसको सुव्यवस्थित कर लेना है, ठीक है ना। पूजा की जो जो सामग्री है उस पूजा की सारी सामग्री को सुव्यवस्थित, ताकि हमें फिर बाद में पूजा के समय किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। इस बात को विशेष रूप से ध्यान रखें। अब पूजा की कुछ सामग्री है जो मैं आप लोगों को एक बताता जाता हूं और वो आप लोग उसको नोट भी कर सकते हो अथवा आप लोग उसका स्मरण करके आप उसको अपने ध्यान में रख सकते हो। सर्वप्रथम हमें पूजन के लिए गणेश जी का फोटो होना हमारे पास में बहुत अनिवार्य है, ठीक है। गणेश जी और लक्ष्मी जी का फोटो आपके पास में एक एक नग हो, चलचित्र हो अथवा विग्रह भी आप उनका ले सकते हो, ठीक है। रोली हो, मोली हो, रोली समझ गए जो तिलक निकालते हैं लाल कलर वाली, ये रोली होनी चाहिए। मोली हो, सुपारी हो, लवंग हो, इलायची हो, रुई, माचिस, अगरबत्ती, अबीर, गुलाल, सिंदूर, केसर, ठीक है, पीली सरसों, नारियल, दो नग नारियल के होने चाहिए, जनेऊ, पंचमेवा प्रसाद के लिए, दोने, हमें कोई भी सामग्री भगवान को अर्पण करने के लिए दोनों दोनों का पैकेट अवश्य होना चाहिए। शहद की शीशी, इत्र की शीशी, कर्पूर का डिब्बा, धनिया साबुत, साबुत धनिया, धनिया जो आता है वो भी हमारे पास में होना चाहिए। हल्दी की गांठ, कमलगट्टा, मजीठ हमारे पास में होनी चाहिए, सर्वौषधि, ये सब पूजा सामग्री की दुकान पे मिल जाएगी। मूंग हो हमारे पास में, गुड़ हो, गन्ने का टुकड़ा या गन्ना हम लोग रखते, गन्ने का भी पूजन करते हैं, गन्ने में माँ लक्ष्मी का वास भी माना जाता है। चंदन की डिब्बी, गेहूं ढाई सौ ग्राम कम से कम, चावल हो, और तांबा, तांबे का कलश होना चाहिए हमारे पास में, तांबड़ी हो, उसके ऊपर जो कलश के ऊपर जो लगी हुई आती है ढक्कन होता है उसको तांबड़ी बोलते हैं। लाल वस्त्र एक मीटर, सफेद वस्त्र एक मीटर, ठीक है, लाल वस्त्र एक मीटर, सफेद वस्त्र एक मीटर। और माँ लक्ष्मी को अर्पण करने के लिए और उनकी सुहाग पिटारी के साथ में एक साड़ी होनी चाहिए, है ना, साड़ी ब्लाउज का जो सेट होता है और सुहाग पिटारी के साथ में, ठीक है। और चांदी के सिक्के कुछ नए आपको खरीदने चाहिए, पुराने हैं तो उनका भी इस, इसी दिन पूजन भी होता है, ठीक है। हाँ, मैं पूजा की जो सामग्री है वो आपको प्रेषित कर दूंगा। घी होना चाहिए, तेल होना चाहिए, मिट्टी के दीपक होने चाहिए, मिट्टी का कलश होना चाहिए, शक्कर या खांड हो या शक्कर हो, पिसी हुई चीनी हो चलेगा, दूध हो, दही हो, पान हो, पुष्प हो, पान के कम से कम ग्यारह नग होने चाहिए, पुष्प हो, पुष्पमाला हो, दुर्वा हो, आम के पत्ते, अशोक के पत्ते होने चाहिए, फल हो एक दर्जन, मिठाई हो कम से कम एक केजी, गंगा जल, पंचरत्न की शीशी और नया बही खाता, अगर आप लोग बही खाता यूज में लेते हो तो बही खाता और कलम, लाल कलर का कलम होना चाहिए। नीला कलर का कलम वो काफी लोग यूज करते हैं, लेकिन लाल कलर का कलम ही यूज करना चाहिए, ठीक है ना, और बही खाते के साथ में, ठीक है। तो ये निम्न सामग्रियां जो है वो आपके पास में अवश्य होनी चाहिए, ठीक है। ये सारी सामग्री आप सभी के पास में होनी चाहिए और ये सामग्रियां हो तो ये सामग्रियों को सुव्यवस्थित कर लें। अब हमें करना क्या है, सर्वप्रथम मैं आप लोगों को बता देता हूं कि सर्वप्रथम आप लोगों को आप लोगों को दो चौकी लेनी है, ठीक है। दो चौकी में आप ऐसा कर सकते हो, जैसे मैं बताता हूं कि एक चौकी पर आपको षोडश मातृका और गणपति मंडल बनाना है और दूसरी चौकी पर नवग्रह मंडल बनाना है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को कुछ चीजें हैं जो मैं समझा देता हूं कि किस प्रकार से षोडश मातृका मंडल बनता है। जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये सब षोडश मातृकाओं के मंडल है, यानी सोलह कूढ़ियां बनेगी, सोलह कूढ़ियां। आप गेहूं से, लाल वस्त्र हो, लाल वस्त्र के ऊपर ही यह मंडल बनना चाहिए, ठीक है। जैसे ये वाला, ये उत्कृष्ट है, ये वाला मंडल बना रहे हैं, उत्कृष्ट है, ठीक है। ये आप लोगों को स्क्रीन पे शेयर हो रहा है,
नहीं।
स्क्रीन पे, स्क्रीन पे मंडल आपको शेयर हो रहा है?
नहीं नहीं।
नहीं हो रहा, एक मिनट रुकिए, हाँ एक मिनट का समय दीजिए। तो आपको इस प्रकार से एक लाल वस्त्र का एक, जैसे मैंने कहा दो चौकी, तो एक चौकी के ऊपर तो आपको लेना है लाल वस्त्र, और लाल वस्त्र मतलब उसके ऊपर बांधना है। दूसरी चौकी के ऊपर लेना है आपको व्हाइट वस्त्र, यानी सफेद वस्त्र, ठीक है। और फिर उनको किस प्रकार से उनका मंडल बनना चाहिए वो मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। हाँ, एक मिनट, चलिए तो अभी बात करते हैं। ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिख रहा है ये लाल वस्त्र है, जो लाल वस्त्र आपको चौकी पे ऐसे लपेटना है, और लपेटने के पश्चात गेहूं से भी आप ये चार चार के कोष्टक में, यानी चार चार की लाइन में बनाएंगे तो सोलह हो जाता है, ठीक है ना। तो गेहूं से भी बना सकते हो, या कोई अगर आपके पास में रंगे हुए चावल है तो उनसे बना सकते हो, लेकिन सर्वश्रेष्ठ रहेगा कि आप गेहूं से ही बना लीजिए, ठीक है ना। गेहूं से ही आप निर्माण कर लीजिए। इस प्रकार सोलह कुढ़िया बना सकते हो, ठीक है ना। बहुत सारे तरीके हैं, जैसे ये देख लीजिए, ये वाला तरीका देख लो, ठीक है ना। इस तरीके में देख लो, चार चार आठ, चार त्रि बारह, चार चौक सोलह। तो इसी प्रकार से षोडश मातृकाओं का निर्माण आपको करना है, ठीक है। समझ में आ गया? किसी को नहीं समझ में आया तो पूछ सकते हैं कि षोडश मातृकाओं का निर्माण किस प्रकार होगा। लाल वस्त्र लपेट करके उसके ऊपर चार चार की लाइन में, चार चार की लाइन में आपको गेहूं के कूढ़े लगाने हैं, है ना, यानी छोटी छोटी ढेरियां बनानी है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पर इन पंडित जी ने बना रखा है, इन्होंने बीच में गोलाई करके उसके अंदर और भी कुछ अपना कर रखा है, तो वो भी ठीक है, उत्कृष्ट है। आप यही देखो, ये वाला तरीका है, ये वाला भी तरीका सबसे श्रेष्ठ है, ठीक है ना। इसमें आप अलग अलग कलर के भी कलर ले सकते हो, लेकिन गेहूं जो है आपके पास में, गेहूं सर्वोत्कृष्ट है। गेहूं के अंदर जो ऊर्जा होती है बहुत अच्छी ऊर्जा होती है, ठीक है ना, इसीलिए गेहूं का उपयोग ज्यादा करते हैं। तो लाल वस्त्र एक चौकी के ऊपर लाल वस्त्र लपेट करके उसके ऊपर आपको गेहूं से सोलह कूढ़िया बनानी है, जो आपके राइट हैंड की तरफ वो मंडल होगा, ठीक है। दूसरा मंडल आपको जो बनाना है वो होना चाहिए नवग्रह मंडल, ठीक है। नवग्रह मंडल जो बनेगा उसमें नौ कोष्टक होंगे, ठीक है ना, नौ कोष्टक होंगे। उन नौ कोष्टकों के अंदर जो है भगवान नवग्रह को, भगवान नवग्रहों को हम क्या करते हैं, स्थापित करते हैं, ठीक है। तो नवग्रह देखिए, ये ये नवग्रह मंडल होता है, ये नवग्रह मंडल होता है, लेकिन ये बनता कैसे है, सफेद कपड़े के ऊपर एक चौकी पर सफेद कपड़ा बंधा और उसके उसमें तीन तीन की कूढ़ियां चावल से लगाई, चावल से तीन तीन छोटी छोटी कूढ़ियां हमने लगा दी, तो वो नवग्रह मंडल हो गया, क्योंकि धान्यों पर ही भगवान आकर के सूक्ष्म स्वरूप में आकर के विराजमान होते हैं। देखिए इसे नवग्रह मंडल बनाने का तरीका तो ये है, ठीक है। ऐसा आप बना सकते हो तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं बना सकते हो तो कोई बात नहीं है, आपको केवल चावल से एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ठीक है ना, तीन तीन तीन, ऐसे आपको नौ कूढ़ियां बना लेनी है, ठीक है। ये ये विषय आपको समझ में आ गया, जहां तक है ये विषय आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया, ठीक है ना। किसी को नहीं समझ में आया तो पूछ सकते हैं कि मुझे ये चीज समझ में नहीं आई है तो बता देता हूँ। आपकी आपकी आवाज कट रही है, आपकी आवाज कट रही है। जैसे यहाँ देखिए, ये हम जहां पूजन करने के लिए बैठेंगे उसके राइट हैंड की तरफ ये सोलह मातृका है, षोडश मातृका है, और ये आ, लेफ्ट तरफ की देखिए नवग्रह मंडल बना हुआ है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से आपको मंडल की रचना करनी है, ठीक है। ये विषय हुआ आप लोगों का। अब आगे देखिए, अब आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं कि उसके आगे हमें क्या करना है, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा सा आप लोग समझिएगा। तो ऐसे आपको मंडल का निर्माण करना है, यानी आपको दो चौकियां जो है सामने रख करके राइट राइट तरफ की जो चौकी थी उसके ऊपर नवग्रह षोडश मातृका, और लेफ्ट तरफ की, की, की तरफ जो चौकी है उसके ऊपर आपको नवग्रह मंडल स्थापित करना है, ठीक है। ये विषय आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब उसके आगे बात करते हैं, चलिए। तो नवग्रह मंडल का आपने वहां पर निर्माण किया और नवग्रह मंडल का निर्माण किया एक तरफ लेफ्ट तरफ में, राइट तरफ में षोडश मातृका का मंडल का निर्माण किया। षोडश मातृका का जो मंडल है वहीं आगे जो है आपको भगवान गणपति बना करके स्थापित करने हैं। भगवान गणपति आपके घर में है तो उनको ले सकते हो, नहीं तो आप नए गणपति बनाएं, मृत्तिका से बना सकते हो या सुपारी से, सुपारी लेकर के सुपारी में मोली बांध करके और फिर उनको एक मूंग रख करके, कुछ भी कटोरी में मूंग रखे और मूंग में भगवान गणपति को रख करके षोडश मातृका के मंडल के आगे उनको स्थापित कर दीजिए, ठीक है। नवग्रह मंडल हो, नवग्रह मंडल के पास में ही आपको कलश स्थापित करना है, जिसमें नीचे गेहूं हो और ऊपर कलश रख करके, गेहूं के ऊपर कलश रख करके उसमें थोड़ा जल भर लीजिए, उसमें अशोक के और पान के, अशोक के और आम के पत्ते वगैरह हो तो वो लगा करके, और फिर उसके ऊपर जो है आपको एक वो उसका ढक्कन, उसमें थोड़ा से चावल और फिर नारियल रख लेना है। नारियल का सीधा मुख उसी तरफ होना चाहिए, भगवान की तरफ, ठीक है। ये हो गया, समझ में आया है तीनों। और कलश के पास में ही आपको एक अखंड दीपक, जो घृत का दीपक होना चाहिए, वो घृत का दीपक आपको वहीं पर लगाना है, ठीक है। घृत का दीपक आपको वहीं पर स्थापित करना है। तो घृत का दीपक बनाया आपने, आपने वहां पर क्या बोलते हैं, घृत का दीपक बनाया और आपने कलश को स्थापित किया, आपने नवग्रहों को स्थापित किया और आपने षोडश मातृकाओं को स्थापित किया। षोडश मातृका के मंडल में ही आपने भगवान गणपति को स्थापित किया। और जो भी पूजा का मैंने आपको सामान बताया वो सारी पूजा सामग्री आपने अपने यहाँ स्थापित कर ली, सामने थाली में सजा करके आपने रख ली, ठीक है। ये कार्य आपने अच्छे से संपादित किया। इसके पश्चात अब आपको क्या करना है, अब हम प्रारंभ करते हैं पूजन, ठीक है। पूजन विधि प्रारंभ करते हैं। अष्टदल बना सकते हो अगर चाहते हो तो बनाओ, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। विशेष रूप से इन्हीं का पूजन होता है, फिर उसका ऊपर महालक्ष्मी का पूजन तो अलग तरीके से होगा, ठीक है। अष्टदल भी बना सकते हो, ठीक है ना, कोई दिक्कत। अष्टदल बना करके तो भगवान लक्ष्मी जी को स्थापित कर सकते हो। बाकी ये दो मंडल बनाइए, बहुत उत्कृष्ट है, ठीक है ना। अब क्या करना है, सर्वप्रथम हमें पूर्वाभिमुख होकर के, यानी हमने मंडल बनाए हैं, मंडल बनाने के पश्चात हमें मंडलों के समक्ष ही मुख करके बैठना है। और फिर सबसे पहले हम क्या करते हैं, पवित्रीकरण करते हैं। पवित्रीकरण का मतलब होता है हम अपना मार्जन करते हैं, जिसमें हम बाह्य और आभ्यंतर, आभ्यंतर और बाह्य दोनों प्रकार की शुद्धि होती है, यानी बाहर और अंदर दोनों की पवित्रता को हम प्राप्त करते हैं। मंत्र है हमारे सामने स्क्रीन के ऊपर, ये मंत्र आपको सभी को शेयर हो रहा है, सभी को ये मंत्र शेयर हो रहा है ना
जी।
जी।
जी गुरु जी।
सबसे पहले हम इस मंत्र को बोलते हैं, ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यंतरः शुचिः। इस मंत्र को बोलते हुए हम क्या करते हैं, जल के छींटे हमारे शरीर में लगाते हैं, ठीक है ना। इस मंत्र को बोलते हुए तो हम क्या हो जाते हैं, हम पवित्र हो जाते हैं, ठीक है ना। पवित्र हुए क्योंकि पवित्र किए बिना हमें काम करना ही नहीं चाहिए। पवित्रीकरण किए, उसके पश्चात हमने मस्तक पर तिलक लगाया और शिखा बांधी, शिखा बंधन इत्यादि हमने संपादित किया, ठीक है ना। अब अपन सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि देखिए पूजन किस प्रकार से होता है, हम लोग कैसे प्रारंभ करते हैं। ये माँ लक्ष्मी का पूजन है, इसको प्रारंभ करने से पूर्व हम चलते हैं जहां से भगवान गणपति का पूजन हम लोग प्रारंभ करते हैं। हम वहीं से सारी क्रियाओं को संपादित करते हुए माँ लक्ष्मी पूजन में प्रवेश करेंगे, ठीक है। तो पूजा सामग्री जो मैंने आपको बताई है वो सबसे पहले वो आपके पास में सुव्यवस्थित होनी चाहिए ताकि हमें कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आए, ठीक है ना। ये विशिष्ट पूजा प्रकरण है, हम यहाँ से प्रारंभ करते हैं, ठीक है ना। तो ओम के, ये है आचमन के मंत्र। ओम केशवाय नमः, हमने आचमन किया। ओम नारायणाय नमः, आचमन किया। ओम माधवाय नमः, आचमन किया। ऋषिकेशाय नमः में हमने हाथ को प्रक्षालन कर लिया। इसमें क्रियाओं को आप आगे पीछे यहाँ हो सकती है, जैसे पहले आचमन हो सकता है या पहले पवित्रीकरण हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप ज्यादा इसके ऊपर विचार मत करिएगा, ठीक है। उसके पश्चात हाथों में कुशा की बनाई हुई अंगूठी हो, अगर कुशा की बनाई हुई अंगूठी नहीं होनी, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप चांदी या सोने की कोई भी धातु की अंगूठी आपके इस अंगुली में अवश्य होनी चाहिए। उस अंगूठी का स्पर्श करते हुए आपको ये मंत्र बोलना है, ओम पवित्रे स्थो वैष्णव्यौ सावितुर्वाह प्रासाव उत्पुना म्यच्छिदरेण पवित्रेण सूर्जस्य रश्मिभिः तस्यते पवित्रपते पवित्रपूतस्य जत्कामः पुने तच्छकेयम्। अगर मंत्र नहीं बोल पाओ तो भी भाई लोग आप लोग क्रिया अवश्य संपादित करिएगा, ठीक है ना। मंत्र नहीं बोल पाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्रियाओं को हम संपादित कर सकते हैं। भगवान का कोई भी नाम उच्चारण कर सकते हो, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र को बोल करके भी आप उसको स्पर्श कर सकते हो, ठीक है। ये किया, उसके पश्चात आपको क्या करना है, शिखा बंधन अवश्य करिएगा, मस्तक पर तिलक धारण करिएगा। तिलक धारण हो जाए, आपके पास में आपने अपनी यजमान अपनी पत्नी को बैठा रखे हो तो उनका भी आप तिलक कर लीजिए, है ना। यजमान का ग्रंथि बंधन भी कर सकते हो। ये सारी क्रियाएं संपादित करिए, ठीक है ना। ये क्रियाएं संपादित हो गई, उसके पश्चात हाथों में अक्षत पुष्प लेकर के सबसे पहले भगवान गणपति को प्रणाम करिए। स्वस्ति वाचन के मंत्रों के माध्यम से भगवान गणपति को प्रणाम करो और उनसे ये प्रार्थना करो कि हम महालक्ष्मी का पूजन करने जा रहे हैं, आज ये अनुष्ठान करने जा रहे हैं, तो आप हमें इस अनुष्ठान में सिद्धि प्रदान करो, ठीक है। तो प्रारंभ करते हैं। अगर आप लोग मंत्र बोल पाओ तो ठीक है, नहीं बोल पाओ तो इस वीडियो को चला करके भी आप लोग ये जो मंत्र मैं बोल रहा हूं, ये क्रियाएं मैं बताता जा रहा हूं, आप इन क्रियाओं को संपादित करते जाओ और हाथों में आपके गंध अक्षत पुष्प रहेगा, ठीक है। सबसे पहले आपने हाथों में गंध अक्षत पुष्प रख लिया और ओम आनो भद्राः क्रतवो जन्तु विश्वतो दब्धासो अपरितास उद्भिदः देवानो जथा सदमिद्वृधे आसन्न प्रायुवो रक्षितारो दिवे दिवे देवानां भद्रा सुमतिर्रेजु यतां देवानागुरातिरभिनो निवर्तताम् देवानागुसख्यमुपासेदिमा वयं देवान आयुः प्रतिरन्तु जीवसे तान् पूर्वयानि विदाहुमहे वयं भगं मित्रमदितिं दक्षमसरिधम् अर्जमणं वरुणगो सोममश्विना सरस्वतीनः सुभगामयस्करत तन्नो वातो मयो भुवा तुभेखजन्तन्माता पृथिवी तत्पिता द्यौः तद्ग्रावाणः सोमसुतो मयो भुवस्तदश्विना शृणुतं धिष्ण्या जुवम् तमीशानं जगतस्तस्थुखस्पतिं धियञ्जिन्वमवसे होमहे वयम् पूखानो जथा वेदसा मसद्वृधे रक्षिता पायुरदब्धः स्वस्तये। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धस्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः। स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। प्रेखदशवा मरुतः पृश्निमातरः शुभञ्जावानो विदधि भुजग्मयः। अग्निजिह्वामनवः सूरचक्षसो विषवेनो देवा अवसागमन्निह। भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्ये माक्षभिर्जतराः। स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवाग्गुसस्तनु भिर्व्यसेमहि देवहितं जदायुः। शतमिन्नु शरदो अन्ति देवा जत्रा नश्चक्राजरसं तनूनाम्। पुत्रासो जत्रा पितरो भवन्ति मानो मदीयारीरिखता युर्गन्तोः। अदितिर्द्यौरदितिरन्तरिक्षमदितिर्माता स पिता स पुत्रः। विश्वे देवा अदितिः पञ्चजना अदितिर्जातमदितिर्जनितवम्। द्यौः शान्तिरन्तरिक्षगु शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वगो शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि। जतो यतः समीहसे ततो नो अभयं कुरु। षण्णः कुरु प्रजाभ्यो भयन्नः पशुभ्यः। सुशांतिर्भवतु, सर्वारिष्ट शांतिर्भवतु। हाथों में जो आपके अक्षत पुष्प है भगवान गणपति को आप अर्पण कर दीजिए, ठीक है। उसके पश्चात विश्व में स्थित सभी देवी देवताओं को प्रणाम करिए।
महाराज महाराज जी, महाराज ये गुंग बोलेगा या गु बोलेगा?
बताइए। गु, गु का उच्चारण होगा, सर्वगु, ठीक है। सबसे पहले विश्व में स्थित सभी देवी देवताओं को प्रणाम करिए। श्रीमन महागणाधिपतये नमः। भगवान गणपति के सहित रिद्धि सिद्धि के चरणारविंदों में हम प्रणाम करते हैं। लक्ष्मी नारायणाभ्याम नमः। भगवान लक्ष्मी और नारायण के चरणारविंदों में प्रणाम करिए, उनसे आशीर्वाद लीजिए कि हमारे, हम जिस उद्देश्य से ये अनुष्ठान कर रहे हैं वो हमारा अनुष्ठान संपन्न हो। उमा महेश्वराभ्याम नमः। भगवान शंकर और माँ पार्वती के चरणारविंदों में प्रणाम करिए। वाणी हिरण्यगर्भाभ्याम नमः। भगवान ब्रह्मा और ब्रह्माणी के चरणारविंदों में प्रणाम करिए। शची पुरंदराभ्याम नमः।
शची के सहित भगवान इंद्र को प्रणाम करिए। मातृ मातृ पितृ चरण कमलेभ्यो नमः, अपने माता पिता के चरण कमलों का ध्यान करते हुए उन्हें प्रणाम करिए। इष्ट देवताभ्यो नमः, आपके जो इष्ट देवता है उनको प्रणाम करिए। कुल देवताभ्यो नमः, आपके जो कुल देवता है उनको प्रणाम करिए। ग्राम देवताभ्यो नमः, आपके जो ग्राम के देवता है उनको प्रणाम करिए। वास्तु देवताभ्यो नमः, आपके जो वास्तु पुरुष भगवान है उनको प्रणाम करिए। स्थान देवताभ्यो नमः, आपके जो स्थान के देवता है उनको प्रणाम करिए। सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, विश्व में स्थित सभी देवी देवताओं को प्रणाम करिए। सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः, सभी ब्राह्मणों को प्रणाम करिए। सिद्धि बुद्धि सहिताय श्रीमन महागणाधिपतये नमः, भगवान गणपति को प्रणाम करिए। उसके पश्चात भगवान गणपति के निम्न श्लोकों से प्रार्थना करिए। सुमुखश्चैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्ननाशो विनायक धूम्रकेतुर्गणाध्यक्षो भालचन्द्रो गजानन द्वादशैतानि नामानि यः पठेत् शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे संकटे चैव विघ्नस्तस्य न जायते। शुक्लाम्बरधरं देवं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। अभीप्सितार्थसिद्ध्यर्थं पूजितो यः सुरासुरैः सर्वविघ्नहरस्तस्मै गणाधिपतये नमः। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते। सर्वदा सर्वकार्येषु नास्ति तेषां मङ्गलं येषां हृदि भगवान् मङ्गलायतनं हरिः। तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं देवबलं तदेव लक्ष्मीपते तेऽङ्घ्रियुगं स्मरामि। लाभस्तेषां जयस्तेषां कुतस्तेषां पराजय येषामिन्दीवरश्यामो हृदयस्थो जनार्दन। यत्र योगेश्वरः कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र शिर्विजयो भूतिर्ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। अनन्याश्चिन्तयन्तो मां ये जना पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। स्मृतिः सकलकल्याणं भाजनं यत्र जायते पुरुषं तमजं नित्यं व्रजामि शरणं हरिं। सर्वेष्वारम्भकार्येषु त्रयस्त्रिभुवनेश्वराः देवादिशन्तु न सिद्धिं ब्रह्मेशान जनार्दना। विश्वेश्वं माधवं दुण्डिं विश्वेशं माधवं ढुण्डिं दण्डपाणिं च भैरवं वन्दे काशीं गुहां गङ्गां भवानीं मणिकर्णिकां। वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
ठीक है, सर्वकार्येषु सर्वदा सर्वकार्येषु सिद्धिदा। भगवान गणपति के चरणों में आपने प्रणाम किया। अब आपको क्या करना है, संकल्प लेना है, ठीक है ना। हम कोई भी संकल्प लेते हैं, कोई भी काम करते हैं तो बिना संकल्प के उस कार्य की सिद्धि नहीं होती है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, संकल्प लेना है। तो संकल्प कैसे लेंगे, हाथों में गंध अक्षत पुष्प लेकर के, जल अक्षत द्रव्य यानी कोई दक्षिणा ले लीजिए, गंध अक्षत पुष्प ले लीजिए हाथों में, और फिर आप जो है, अगर आप अकेले बैठे हैं तो अपना हाथ लगाओ, नहीं अगर आपके साथ में धर्मपत्नी बैठी है तो उनका भी राइट हैंड यानी सीधा हाथ आपके हाथों के नीचे ऐसे लगेगा, ठीक है। फिर आप बोलेंगे ओम विष्णुर विष्णुर विष्णु श्रीमद् भगवतो महापुरुषस्य विष्णुराज्ञया प्रवर्तमानस्य ब्रह्मणोन्नि द्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे वैवस्वत मनवंतरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलि प्रथम चरणे जम्बूद्वीपे भारतवर्षे आर्यावर्तैक देशे। अब आप यहाँ पर अपना क्षेत्र, जो आप जिस क्षेत्र में हैं, जिस देश में हैं, सबसे पहले देश का नाम लेना है। जैसे मैं कहूंगा मैं आर्यावर्त के देश, भारतवर्ष में हूं ना, आर्यावर्त के देश से मैं कहूंगा राजस्थान क्षेत्र, यानी मैं राजस्थान के क्षेत्र में हूं, ठीक है, राजस्थान क्षेत्र, तो राजस्थान के क्षेत्र का मैंने उच्चारण किया, ठीक है। आपका क्षेत्र कौन सा है उस क्षेत्र का उच्चारण करो, और फिर उसके बाद में आपके ग्राम का, जैसे मैं राजस्थान क्षेत्र मैं बोलूंगा, मैं बोलूंगा सीकर मंडल अंतर्गत, यानी मैं सीकर जिले में हूं तो सीकर मंडल अंतर्गत आपका जिले का उच्चारण करना है। उसके बाद में आपके ग्राम का, मैं रेवासा नामनी ग्राम है, ठीक है ना, रेवासा ग्राम का आपको आपको नाम उच्चारण करना है, ठीक है। रेवासा का आपने उच्चारण किया, यानी जो भी ग्राम है आपका, जिस जहां पर आप रहते हो उसका उच्चारण किया, ठीक है ना, उस ग्राम का उच्चारण किया। फिर मैं, मैं कहूंगा कि जानकीनाथ मंदिर है, यानी मैं जानकीनाथ मंदिर में हूं, तो आप, आप जहां हो आप बोल सकते हो स्वकीय गृह, यानी मैं अपने घर के अंदर हूं, ठीक है ना, आप ऐसा उच्चारण कर सकते हो, स्वकीय गृह, इतना उच्चारण किया, यानी आपको आपन, आपका जो पता है पूरा, वो पता आपको उच्चारण करना है, पूरा का पूरा पता आपको बोलना है, ठीक है ना, पूरा का पूरा पता आपको उच्चारण करना है। आपने अपना पता उच्चारण किया, उसके पश्चात फिर आपको बोलना है वैक्रमाब्दे। अब यहां पर जो है कि वैक्रमाब्दे कौन सा विक्रम सन चल रहा है, ठीक है ना, उसको आपको उच्चारण करना है कि विक्रमादित्य का जो संवत है वो है 2080, ठीक है ना, वैक्रमाब्दे संवत्सरे। अब मास कौन सा है तो आप उच्चारण करोगे कि यहाँ पर जो मास है सबसे पहले संवत्सर का उच्चारण करना चाहिए, तो पिंगल नामनी संवत्सरे। फिर मासे तो उच्चारण करोगे कार्तिक मासे। फिर आप उच्चारण करोगे कि पक्ष कौन सा है तो उच्चारण करोगे शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष, जो भी है तो उच्चारण करेंगे अपन कृष्ण पक्ष, ठीक है। फिर अपन उच्चारण करेंगे तिथौ, कौन सी तिथि है, तो जिस दिन हम माँ लक्ष्मी का पूजन करें, तो मान लीजिए लक्ष्मी जी का वो जब पूजन कर रहे हैं उस दिन अमावस्या है, तो हम उच्चारण करेंगे अमावस्यायाम तिथौ, या जो भी तिथि है उस तिथि का उच्चारण करेंगे। अमुक वासरे कौन सा वार है, अगर उस दिन रविवार है तो रविवार का उच्चारण करेंगे कि रविवासरे।
प्रातः या सायं, तो हम उच्चारण करेंगे भाई सायं काले, है ना, प्रदोष काले, सायं काले। और गोत्र, अब आप यहाँ पर अपना गोत्र और नाम उच्चारण करेंगे, ठीक है ना। आप अपना गोत्र उच्चारण करेंगे, जैसे मैं गोत्र हूं पाराश्रम गोत्रोत्पन्नो हम, ठीक है ना। तो आप, आप आपका जो गोत्र है भारद्वाज गोत्र है या कोई भी गोत्र है, कश्यप गोत्र है, तो अगर गोत्र पता नहीं हो तो कश्यप गोत्र आप बोल सकते हो, मानव गोत्र बोल सकते हो, ठीक है ना। कश्यप गोत्रोत्पन्नो हम। फिर आपने अपना नाम का उच्चारण किया, मैंने कहा लक्ष्मीकांत शर्मा हम। कोई वर्मा है तो वर्मा उच्चारण करो, कोई गुप्ता है तो गुप्ता उच्चारण करो, या फिर बाद में उच्चारण करो दासो हम, ठीक है ना। फिर बोलेंगे अहम ममोपात दुरित क्षय द्वारा श्री परमेश्वर प्रीत्यर्थम। और फिर उसके बाद में जो माँ लक्ष्मी के पूजन के समय हमने उच्चारण किया था, हम सबसे पहले तो वही संकल्प उच्चारण करेंगे, ठीक है ना। तो हम चलते हैं, चलो सबसे पहले तो माँ लक्ष्मी का जो उच्चारण है वही चलते हैं, ठीक है। हम्म ठीक है, अब अपन यहाँ पर यह उच्चारण करेंगे कि हमें क्या क्या चाहिए, ठीक है ना। तो हमने उच्चारण किया कि श्रुति स्मृति पुराणोक्त फलावाप्ति कामनया ज्ञाता ज्ञात कायिक वाचिक मानसिक सकल पाप निवृत्ति पूर्वकम, ठीक है। फिर हम बोलेंगे स्थिर लक्ष्मी प्राप्त है, यानी हमारे घर में स्थिर रूप से लक्ष्मी विराजमान रहे, ऐसा भाव हमारा रहेगा, स्थिर लक्ष्मी प्राप्त है। श्री महालक्ष्मी प्रीत्यर्थम, माँ लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए महालक्ष्मी पूजनम कुबेरादि पूजना कुबेरादीनाम च पूजनम करिष्ये, तदंगत्वेन गौरी गणपत्यादि पूजनम करिष्ये। ऐसा बोल करके आपके हाथ में जो गंध अक्षत पुष्प ध्रुव द्रव्य है वो आप भगवान गणपति के सामने अर्पण कर दीजिए, ठीक है। आपने अर्पण किया। अब यहाँ क्या कहा गया है कि उसके बाद में सर्वप्रथम गणपति का पूजन, षोडश मातृका का पूजन, नवग्रह पूजन और कलश पूजन आप लोगों को संपादित करना है। तो चलिए हम सबसे पहले वही संपादित करने चलते हैं। तो भगवान गणपति का जो पूजन है वो हम लोग सबसे पहले प्रारंभ करेंगे, ठीक है ना। भगवान गणपति का पूजन हमें सर्वप्रथम करना चाहिए। सर्वप्रथम हम कहीं भी हो, हम भगवान भगवान गणपति का पूजन ही हम लोग करते हैं, ठीक है ना। तो चलिए भगवान गणपति का पूजन हम लोग प्रारंभ करते हैं। तो ये क्रियाएं संपन्न हुई, उसके पश्चात हमने संकल्प लिया। संकल्प के पश्चात अब जो है हम लोग पूजन प्रारंभ करते हैं भगवान गणपति का। ये आ गया पूजन आपके सामने, गणपति और गौरी का पूजन, ठीक है। गणपति के साथ में माँ गौरी का यानी माँ अम्बा का पूजन साथ में होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम भगवान गणेश जी का ध्यान करते हैं। अगर हमें मंत्र आता है तो मंत्र का उच्चारण करें, नहीं आता है तो आप श्रवण करें, और या फिर आप ओम गंग गणपतये नमः, गणपति का पूजन है तो ओम गंग गणपतये नमः बोल करके भी बोल सकते हो। क्या बोलना है आपको?
गजाननम गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पादपंकजम। फिर भगवती गौरी का ध्यान। नमो देव्यै महादेव्यै शिवायै सततं नमः। नमः प्रकृत्यै भद्रायै नियताः प्रणतः स्मताम्। ओम श्री गणेशाम्बिकाभ्याम नमः। ध्यानं समर्पयामि। यानी हम सबसे पहले भगवान गण भगवान गणपति का रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ और माँ अम्बा के साथ में उनका ध्यान करते हैं। और वैदिक मंत्र है हरि ओम गणानां त्वा गणपति गुहवामहे प्रियाणां त्वा प्रियपति गुहवामहे निधीनां त्वा निधिपति गुहवामहे वसो मम आहमजा निगर्भधमा त्वमजा सिगर्भधम्मा। ओम भूर्भुवस्वः सिद्धि बुद्धि सहिताय गणपतये नमः। गणपतिम आवाहयामि स्थापयामि। ऐसा बोलकर के हाथ में अक्षत जो अक्षत पुष्प है वो गणेश जी के ऊपर चढ़ा दीजिए। यानी हमने भाव से ये प्रार्थना किया कि भगवान गणपति आकर के आप जो है आपका जो विग्रह हमने बनाया है इसमें आकर के आप विराजमान होइए, ठीक है। ऐसे ही वहीं पर ही माँ गौरी का आवाहन करेंगे। ओम अम्बे अंबिकें बालिके न मानयति कश्चन सा सस्त्यशवकः सुभद्रिकां काम्पीलवा सिनिम। ओम भूर्भुवः स्वः गौर्यै नमः। गौरीम आवाहयामि स्थापयामि पूजयामि। फिर हमने आवाहन किया। आवाहन के बाद में हम उनका क्या करेंगे, प्रतिष्ठा करेंगे। तो प्रतिष्ठा करते हुए हम ये आ, प्रतिष्ठा पूर्वकम आसनार्थे अक्षत पुष्प छोड़ करके ये कहेंगे कि भगवान गणपति आकर के आप प्रतिष्ठित होइए। ओम गंग गणपति ओम गंग गणपतये नमः। उसके बाद में पाद्य, अर्घ्य, आचमनीय, स्नानीय, पुनराचमनीय, इनके लिए हम चार बार भगवान गणपति के ऊपर जल छोड़ेंगे, ठीक है। तो हमारा मंत्र हुआ, एक मिनट, हमारा मंत्र, हमारा जो मंत्र हुआ वो हुआ देवस्यत्वा सवितुः प्रसवेश्विनोर बाहुभ्याम पूष्णो हस्ताभ्याम। में भगवान गणपति के ऊपर हम चार बार जल छोड़ेंगे। वो जल के किस भाव से होगा कि हम भगवान गणपति आकर के विराजमान हुए हैं तो हम सर्वप्रथम उनके पैर प्रक्षालन करते हैं, हाथों में अर्घ प्रदान करते हैं, मुख में आचमन करवाते हैं और उनको सर्वांगे सुस्नान करवाया। उसके बाद में हम उनको पृथक पृथक चीजों से स्नान करवाएंगे, जैसे दूध से, तो ओम भूर्भुवः स्वः गणेशाम्बिकाभ्याम नमः पय स्नानम समर्पयामि। मंत्र नहीं आए तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको केवल ओम गंग गणपतये नमः बोलते रहना है। ओम गंग गणपतये नमः पयः स्नानम समर्पयामि। ओम गंग गणपतये नमः ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः दधि स्नानं समर्पयामि, दही से स्नान करवाएं। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः घृत स्नानं समर्पयामि, घी से स्नान करवाएं। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः मधु स्नानं समर्पयामि, यानी शहद से स्नान करवाएं। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः शर्करा स्नानं समर्पयामि, शर्करा से स्नान करवाएं। ओम भूर्भुवस्व पंचामृत स्नानं समर्पयामि, तो पंचामृत यानी दूध, दही, घी, शहद और चीनी, इनको मिलाकर के जो आपने पंचामृत बनाया है उस पंचामृत से भगवान गणपति को स्नान करवाएं। फिर गंधोदक स्नान, यानी आपको जल के अंदर थोड़ा सा चंदन मिला करके उसका स्नान करवाना है। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः गंधोदक स्नानं समर्पयामि। फिर शुद्ध स्नान, अब आप उनको जो है शुद्ध स्नान करवा लो, ठीक है। शुद्ध भगवान गणपति को वहां से आप कोई पात्र में रख करके फिर उनका ये स्नान वगैरह कर, संपादित कर लेना, ठीक है। फिर उसके बाद में हम क्या करते हैं, उसके बाद में हम शुद्ध स्नान करवाएं और शुद्ध स्नान करवाने के पश्चात फिर हम शुद्ध स्नान करवाएं, शुद्ध स्नान करवा के फिर उसके बाद में भगवान गणपति को पहुंच करके फिर उनको हम क्या करेंगे, उनको आसन पर विराजमान कर देंगे और वस्त्र, हम उनको वस्त्र अर्पण करेंगे। ओम भूर्भुवस्वः गणेशाम्बिकाभ्याम नमः वस्त्रम समर्पयामि। तो मोली के तार तोड़ करके दो तो, दो तार मोली के हम भगवान गणपति को अर्पण करेंगे, एक वस्त्र के लिए, एक उपवस्त्र के लिए, ठीक है। ये अर्पण करने के बाद में ओम गंग गणपतये नमः ये बोलते रहे। फिर हम उनको यज्ञोपवीत यानी जो जनेऊ होता है वो एक जनेऊ उनको पहना देंगे, खोल करके उस जनेऊ को पहना दो, ठीक है। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः यज्ञोपवीतम समर्पयामि। तो हमने भगवान गणपति को वस्त्र इत्यादि पहना करके तैयार कर दिए। अब उनके मस्तक पर पहले तिलक लगाओ, है ना, तिलक लगाए, चंदन लगाओ। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः चंदा चंदनानुलेपनम समर्पयामि, ठीक है। फिर उनको अक्षत चढ़ाओ, ठीक है। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः अक्षतान समर्पयामि। फिर उनको कोई पुष्प या पुष्पमाला लाए हो तो वो पहना दो, ठीक है। ओम भूर्भुवस्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः ओम गंग गणपतये नमः ओम गंग गणपतये नमः बोलते रहिए, ठीक है। भगवान गणपति को दुर्वा अत्यंत प्रिय है तो दुर्वा उनको अर्पण कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद में सिंदूर उनको अर्पण करें। फिर अबीर गुलाल सिंदूर, जो अबीर गुलाल है उनसे हम भगवान का श्रृंगार करते हैं तो वो भगवान को अर्पण करें ओम गंग गणपतये नमः बोल करके। हम जैसे तैयार होकर के इत्र वगैरह लगाते हैं ना, उसी प्रकार भगवान भी इत्र लगाते हैं, तो भगवान को भी हम इत्र अर्पण करते हैं, है ना। तो भगवान को हम सुगंधित द्रव्य अर्पण करेंगे ओम गंग गणपतये नमः बोल करके। फिर भगवान को हम धूप दिखाएंगे, फिर हम भगवान को दीप दिखाएंगे, फिर उसके पश्चात जो है उनको नैवेद्य अर्पण करेंगे। नैवेद्य अर्पण में यानी हम भगवान को मोदक प्रिय है, लड्डू अर्पण कर सकते हो या कुछ भी अर्पण कर सकते हो, जो भी आपके पास में नैवेद्य हो। तो नैवेद्य अर्पण करें।
और नैवेद्य अर्पण करने के बाद में फिर आप उनको आचमन करवा के ऋतु फल, जो भी ऋतु का फल हो वो भगवान गणपति को अर्पण करे, कोई भी फल हो, ठीक है, वो अर्पण किया। फिर उसके बाद में आप उनको उत्तरा पोषणार्थे जलन और करोदवर्तन, करोदवर्तन होता है दोनों अंगुलियों में चंदन लगा करके ऐसे करोदवर्तन करते हैं, करोदवर्तन हो गया, वो उनको अर्पण किया। फिर तांबुल यानी पान का पत्ता हो, उसमें लवंग इलायची सुपारी हो, वो भगवान गणपति को अर्पण करते हैं, ठीक ना, तांबुल पीटिका। उसके बाद में दक्षिणा, कोई भी दक्षिणा उनको अर्पण करते हैं ये भाव के साथ में कि हमारे साथ, हमारे द्वारा पूजा में कोई त्रुटि रही हो तो उसको आप पूर्ण करें, ऐसी करके दक्षिणा हम उनको अर्पण करते हैं। उसके बाद में फिर हम भगवान गणपति की आरती उतारते हैं, ठीक है ना। तो भगवान गणपति की कोई भी आरती बोल सकते हो, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, ये बोल करके भी आप उनकी आरती कर लीजिए, ठीक है। और या फिर एक मंत्र में बोल देता हूं, उसके माध्यम से भी आप उनकी आरती कर सकते हो। ओम आरात्रि पार्थिव गुरजः पितुरप्रायिधामभिः दिवः सदा गुसि बृहति वितिष्ठ स आत्वेखं वर्तते तमः। फिर पुष्पांजलि, भगवान को आरती दिखाई, आरती दिखाने के बाद में पुष्प लेकर के भगवान को पुष्पांजलि अर्पण करेंगे। ओम गंग गणपतये नमः, भूर्भुवः स्व गणेशाम्बिकाभ्याम नमः, पुष्पांजलिम समर्पयामि। फिर हम प्रदक्षिणा का भाव करेंगे, हाथों को ऐसे हिला करके कि हम भगवान गणपति की प्रदक्षिणा कर रहे हैं, उनके प्रदक्षिणा करेंगे। और फिर एक विशेष अर्घ उनको अर्पण करेंगे। एक पात्र के अंदर जल, चंदन, अक्षत, फल, फूल, दुर्वा और दक्षिणा रख करके, जैसे हम भगवान सूर्य को अर्घ देते हैं उसी प्रकार भगवान गणपति को अर्घ प्रदान करना है। अनेन सफलार्घेण वरदोस्तु सदा मम, फलदोस्तु सदा मम, ओम गंग गणपतये नमः। उसके बाद में भगवान गणपति से आप जो है प्रार्थना करें, कोई भी आपके मन की भावना है वो उनको अर्पण करें। विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्धिताय नागाननाय श्रुतियज्ञ विभूषिताय गौरीसुताय गणनाथ नमो नमस्ते। भगवान गणपति को ये प्रणाम करे, उसके पश्चात हाथ में जल लेकर के जल छोड़े कि अनया पूजया गणेशाम्बिके प्रियताम नमः। भगवान गणपति को यह हमारी पूजा अर्पण है। उसके पश्चात भगवान गणपति की पूजा के बाद में आपको क्या करना है, कलश की स्थापना आप कर सकते हो, ठीक है ना। कलश की स्थापना समझते हो, यानी कलश को स्थापित करना है। कलश को स्थापित कैसे करेंगे, सबसे पहले कलश में, कलश का जो नीचे का स्थान है उसको हाथ लगाएंगे, ठीक है, उनको उसको हाथ लगा करके भूरसी भूमि रस्य दितिरसी विश्वधाया विश्वस्य भुवनस्य धर्त्री पृथिवीं जच्छ पृथिवीं दृग्गुह पृथिवीं मा हिग्गु सिहि, ये मंत्र बोल करके आप कलश का, आप कलश को हाथ लगाए। कलश के नीचे धान्य प्रक्षेप कर सकते हो, यानी धान्य रखो। फिर उसके बाद में कलश को उसके ऊपर स्थापित करो। फिर कलश में जल डालो, ठीक है ना, कलश में जल डालो। जल डालने के बाद में कलश में चंदन डालो। सर्वोषधि अगर आपने लाई, आप लाए हो तो सर्वोषधि भी आप उसमें डाल सकते हो। कलश में दूब यानी दुर्वा जो है वो डालो। फिर कलश के ऊपर पंच पल्लव लगाओ, यानी पंच पल्लव किसे कहते हैं पता है आपको? पंच पल्लव कहते हैं, यहां देखिए समझिए, बरगद, गूलर, पीपल, आम, पाकड़, ये पंच पल्लव है, ठीक है ना। तो ये पंच पल्लव आप लगाओ, पंच पल्लव नहीं है तो भी आम अशोक के जो भी पत्ते हैं वो पत्ते लगाओ। फिर उसके कलश में पवित्री, ठीक है ना। फिर कलश में सब, कलश में सप्त मृत्तिका, सप्त मृत्तिका होती है यानी सात जगहों की मृत्तिका, नहीं मिले तो भी कोई बात नहीं है, गौशाला की मृत्तिका आप लेकर के रख सकते हो, वो उसमें डालो, ठीक है।
और थोड़ी बहुत।
फिर उसके बाद में कलश में सुपारी डालो, पंचरत्न डालो, द्रव्य कोई भी एक सिक्का अंदर डाल सकते हो। फिर कलश के, कलश पर वस्त्र, वस्त्र यानी मोली का तार लगा दो, ठीक है। फिर उसके ऊपर वो पात्र रख करके पूर्ण पात्र यानी जो उसका कलश का ढक्कन है वो कलश का ढक्कन रखो और उसमें थोड़े से चावल रख करके ऊपर नारियल रख दीजिए, ठीक है। फिर आप उनका आवाहन करो। अब यहां पर आपको आवाहन करना है। ओम तत्वाजामि ब्रह्मणा वन्दमानस्तदा शास्ते जजमानो हविर्भिः अहेडमानो वरुणेह बोध्युरुषगु समान आयुः प्रमोखीः। अस्मिन् कलशे वरुणं सांगं सपरिवारं सायुधं सशक्तिकम आवाहयामि स्थापयामि। सर्वौषधि किसे कहते हैं? और देखिए यहां पर लिखा गया है कि मूरा, जटामांसी, वच, कुष्ठ, शिलाजीत, हल्दी और दारू हल्दी, सठी, चंपक, मुस्ता, ये सर्वौषधि कहलाती है। नहीं तो आपको देखो आजकल दुकानों के ऊपर वो सर्वौषधि मिली हुई मिलती है, वो ला सकते हो, ठीक है ना। तो हम भगवान कलश का हमने क्या किया, ध्यान किया, यानी अक्षत पुष्प से भगवान कलश के ऊपर छोड़े और भगवान कलश को वरुण का वहां पर ध्यान किया। उसके बाद में वही षोडशोपचार विधि से उनका पूजन करना है। जैसे हमने कलश का, हमने गणपति का पूजन किया ना, उसी प्रकार कलश का पूजन करना है। सबसे पहले चार बार जल छोड़ना है, फिर जो है उसके ऊपर पंच, पंचामृत, पंचामृत के बाद में शुद्ध स्नान, वस्त्र, उपवस, उपवस्त्र, यज्ञोपवीत, चंदन, अक्षत, पुष्प, दुर्वा, नाना परिमल द्रव्य, और फिर उसके बाद में जो है उनको इत्र, इत्र के बाद में हाथ धोकर के उनको नैवेद्य अर्पण करना है। नैवेद्य अर्पण करें, उसके बाद में फल अर्पण करें, तांबुल बीटिका अर्पण करें, फिर उसके पश्चात एक दक्षिणा चढ़ाएं और फिर भगवान वरुण का जो है आप जो है उनका ध्यान करें, उनका आवाहन करें और भगवान वरुण का, भगवान वरुण का आवाहन करिए, ठीक है ना। सर्वे समुद्राः सरितस्तीर्थानि जलदानदाः आयान्तु मम शांतर शांत्यर्थम दुरितक्षय कारका। इन सब पूजाओं को आप थोड़ा सूक्ष्म में कर सकते हो, ठीक है ना। इसीलिए मैं इस प्रकार से बता रहा हूं। विशेष रूप से हमारी महालक्ष्मी पूजन रहेगा। तो ये आपने कलश का आपने स्थापन करके उनका पूजन कर लिया और फिर उसके बाद में देखो यहाँ पर दे रखा है ध्यान, आसन, पाद्य। आप ये बोल सकते हो ओम वरुणाद्यावाहित देवताभ्यो नमः हस्तयोः अर्घ्यम समर्पयामि, वरुणाद्यावाहित देवताभ्यो नमः स्नानीयम जलम समर्पयामि, पंचामृत गंधोदक शुद्ध वस्त्र आचमन यज्ञोपवीत आचमन उपवस्त्र आचमन चंदन अक्षत पुष्प नाराम परिमल द्रव्य सुगंधि द्रव्य धूप दीप नैवेद्य इत्यादि चढ़ा करके तांबुल दक्षिणा पुष्पांजलि मंत्र प्रदक्षिणा और फिर प्रार्थना करके और भगवान वरुण को आप प्रणाम कर सकते हो। नमो नमस्ते स्फटिक प्रभाय सुश्वेतहाराय सुमंगलाय सुपासहस्ताय जसासनाय जलाधिनाथाय नमो नमस्ते। ओम अपाम पतये वरुणाय नमः।
भगवान वरुण को आपने वो पूजा आपकी, भगवान वरुण को आप स्थापित और समर्पण कर दो। उसके बाद में हम चलते हैं भगवान वरुण की पूजा की, और वरुण की पूजा के पश्चात हम प्रवेश करते हैं माँ षोडश मातृका के पूजन में प्रवेश करेंगे। ठीक है, ये षोडश मातृका का मंडल है। आपको बताया था ना, लाल कपड़े के ऊपर चार चार कोष्टक में आप बनाते हो तो वो इस प्रकार से रहता है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। पहली माता का नाम है गौरी, जहां गौरी के साथ में भगवान गणपति विराजमान रहते हैं। फिर पद्मा, फिर सची, फिर मेधा, सावित्री, विजया, जया, देवसेना, स्वधा, स्वाहा, मातरः, लोकमातरः, धृति, पुष्टि तथा तुष्टि, आत्मनः कुल देवता। तो आप क्या करते हो, लाल कपड़े के ऊपर थोड़ी थोड़ी कुढ़ियों से चार चार कुढ़ियां लगा करके वहां पर आप षोडश मातृका का मंडल बना लेते हो। अब उनका सबसे पहले आवाहन करेंगे, तो आप उल्टे हाथ में कुछ चावल ले लो और दो दो चावल आपको एक एक कुढ़ी के ऊपर चढ़ाना है। क्या बोलते हुए, ओम गंग ओम गणपतये नमः, गणपतिम आवाहयामि स्थापयामि। ओम गौर्यै नमः, गौरीम आवाहयामि स्थापयामि। ओम पद्मायै नमः, पद्माम आवाहयामि स्थापयामि। ओम शच्यै नमः, शचीम आवाहयामि स्थापयामि। ओम मेधायै नमः, मेधाम आवाहयामि स्थापयामि। ओम सावित्र्यै नमः, सावित्रीम आवाहयामि स्थापयामि। ओम विजयायै नमः, विजयाम आवाहयामि स्थापयामि। ओम जयायै नमः, जयाम आवाहयामि स्थापयामि। ओम देवसेनायै नमः, देवसेनाम आवाहयामि स्थापयामि। ओम स्वधायै नमः, स्वधाम आवाहयामि स्थापयामि। ओम स्वाहायै नमः, स्वाहाम आवाहयामि स्थापयामि। ओम मातृभ्यो नमः, मातृः आवाहयामि स्थापयामि। ओम लोकमातृभ्यो नमः, लोकमातृः आवाहयामि स्थापयामि। ओम धृत्यै नमः, धृतिम आवाहयामि स्थापयामि। ओम पुष्ट्यै नमः, पुष्टिम आवाहयामि स्थापयामि। ओम तुष्ट्यै नमः, तुष्टिम आवाहयामि स्थापयामि। ओम आत्मनः कुलदेवतायै नमः, आत्मनः कुलदेवताम आवाहयामि स्थापयामि। यानी आपकी कुलदेवी की सहित षोडश मातृकाओं का आपने क्या किया, आवाहन किया। और आवाहन करके कोड कोडियम पे कुछ रखने की आवश्यकता नहीं है, रखना चाहते हो तो सुपारी रख सकते हो, नहीं कोई दिक्कत नहीं है, कुछ नहीं रखना। ठीक है, तो आपने क्या किया, षोडशोपचार विधि से आपने क्या किया, सभी का जो है पूजन किया, अर्चन किया, और उसके बाद में आपने सबका षोडश मातृकाओं का आवाहन किया। और वही षोडशोपचार विधि से जैसे हमने पूजन किया था ना, सबसे पहले चार बार जल चढ़ाना है, पूरे मंडल के ऊपर जल छिड़को चार बार, फिर उसके बाद में पंचामृत, उसके बाद में फिर आपको वापस शुद्ध स्नान, फिर उनको वस्त्र, उपवस्त्र यानी मोली के दो तार चढ़ा दो एक तंत्र से सभी के लिए। उसके बाद में वहां पर आपको जो है गंध, अक्षत, पुष्प, दुर्वा इत्यादि सब आपको अर्पण करनी है। उसके बाद में फिर नाना परिमल द्रव्य, अबीर, गुलाल, सिंदूर अर्पण करना है, इत्र अर्पण करना है। फिर उसके बाद में फल आपको उनको अर्पण करना है। फल अर्पण किया और नैवेद्य अर्पण किया, फल किया, तांबुल बीटिका की एक दक्षिणा चढ़ाई और हाथ में अक्षत पुष्प लेकर के भगवान षोडश मातृकाओं का आपको ध्यान करना है। गौरी पद्मा शची मेधा सावित्री विजया जया देवसेना स्वधा स्वाहा मातरः लोकमातरः धृतिः पुष्टिस्तथा तुष्टि आत्मनः कुलदेवता गणेशेनाधिकायेता वृद्धो पूज्याश्च षोडश। माँ षोडश मातृकाओं की जय बोलिए कि अनया पूजया गणेश सहित गौरी आदि षोडश मात्र प्रियमताम न मम। ठीक है, ये षोडश मातृका का पूजन किया। अब उसके पश्चात हम चलते हैं नवग्रह के पूजन में। अब नवग्रह मंडल का पूजन करेंगे। लाल वस्त्र के मंडल के ऊपर हमने षोडश मातृका का पूजन किया। अब सफेद वस्त्र का जो मंडल है उस पर नवग्रह का पूजन करेंगे। नवग्रह और कलश का आप साथ में भी पूजन कर सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। हम पहले कलश का पूजन कर लिए, अब नवग्रह मंडल का पूजन कर लेते हैं। ठीक है, नवग्रह में कौन हुए? हमने तीन कोठियां बनाई गेहूं से या चावल से। ठीक है, मध्य में सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु। ठीक है, इस प्रकार से होते हैं। अब उनका चलो सबसे पहले पूजन करते हैं। वही विधि है, हमको क्या करना है, हाथों में चावल लेने, दो दो चावल मंडल पे चढ़ाते जाना है। ओम भूर्भुवः स्वः सूर्याय नमः, सूर्यम आवाहयामि स्थापयामि। फिर चंद्रमा के लिए ओम सोमाय नमः, सोमम आवाहयामि स्थापयामि। ओम भौमाय नमः, भौमम आवाहयामि स्थापयामि। ओम बुधाय नमः, बुधम आवाहयामि स्थापयामि। ओम बृहस्पतये नमः, बृहस्पतिम आवाहयामि स्थापयामि। ओम शुक्राय नमः, शुक्रम आवाहयामि स्थापयामि। ओम शनिश्चराय नमः, शनिश्चरम आवाहयामि स्थापयामि। ओम राहवे नमः, राहुम आवाहयामि स्थापयामि। ओम केतवे नमः, केतुम आवाहयामि स्थापयामि। ठीक है, और फिर उसके बाद में हाथों में गंध अक्षत पुष्प लेकर के और फिर आप एक साथ में उनको चढ़ा दो कि आप सभी आकर के यहाँ विराजमान होइए, और फिर उसी षोडशोपचार विधि से उनका पूजन कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर आप चाहो तो अधिदेवता प्रत्यधिदेवताओं का भी स्थापन कर सकते हो, और नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। नवग्रहों का स्थापन किया और उसके बाद में हाथ जोड़ करके षोडशोपचार विधि से उनका पूजन कर लो। क्या करना है, अब यहाँ पर चार बार जल चढ़ाइए, पैर धुलाने के लिए, मुख धुलाने के लिए, आचमन के लिए, स्नान के लिए और, और पुनः स्नान के लिए। ठीक है, फिर पंचामृत, फिर पुनः स्नान कराओ, फिर वस्त्र उपवस्त्र के लिए मोली के दो तार चढ़ाओ, यज्ञोपवीत चढ़ाओ, फिर चंदन, अक्षत, पुष्प, पुष्पमाला, दुर्वा और विल्वपत्र है तो वो भी चढ़ा सकते हो। ठीक है, उसके पश्चात फिर आपको नाना परिमल द्रव्य, अबीर गुलाल सिंदूर चढ़ाओ, फिर सुगंधित इत्र लगाओ, फिर हाथ धोकर के उनको नैवेद्य लगाओ, फल चढ़ाओ, तांबुल बीटिका चढ़ाओ और फिर एक दक्षिणा चढ़ा करके फिर उनको नमस्कार कर लो। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूमि सुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतव सर्वे ग्रहा शांति करा भवन्तु। ठीक है ना, नवग्रहों से आपने प्रार्थना कर ली और नवग्रहों की पूजा करने के पश्चात में फिर अब अपन चलते हैं।
अब आ गया हूँ। आप लोग बस केवल ये वीडियो चला करके भी बैठ जाओगे ना तो भी काम बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कोई पूजा नहीं जानता ना, अपने घर में करना चाहता है तो इस वीडियो को चला करके बैठ जाओ, जो जो विधि बता रहा हूँ उस विधि से उनका पूजन करते जाओ तो सब पूजाएं हो गई। यानी मैंने आपकी क्या क्या पूजाएं करा दी, गणपति का पूजन, षोडशोप षोडशोप मातृका पूजन, नवग्रह का पूजन, ठीक है, कलश का पूजन, ये सारी क्रियाएं संपादित करवा दी। कोई भी कर्म करते हो, हम याद रखना, कोई भी प्रकार के कर्म करो, विशेष रूप से इनका पूजन तो अवश्य ही होएगा, ठीक है ना। इतनी पूजाएं तो हर जगह संपादित, कोई भी छोटा सा काम हो तो भी करानी है। हो गया, ये कर लिए पूजा। अब हमें क्या करना है, अब हमें प्रधान जो माँ लक्ष्मी का पूजन है हमें वो करना है। तो कैसे करेंगे? देखो, पूजा में जो षोडशोपचार विधि है वही तो सबके लिए है, उसी षोडशोपचार विधि से सबका पूजन होना है, ठीक है ना। तो अब आओ चलते हैं माँ लक्ष्मी का पूजन करने के लिए। तो हम तो संकल्प तो पहले कर ही चुके हैं, संकल्प हमारा हो ही गया। तो अब अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें आकर के माँ लक्ष्मी का ध्यान करना है। तो अब हम प्रवेश करते हैं माँ लक्ष्मी के पूजन में, ठीक है। हाथ जोड़ करके आप लोग पहले माँ लक्ष्मी का ध्यान करो। हमने माँ लक्ष्मी को कहाँ स्थापित किया है पता है? हम क्या करेंगे, जैसे लाल वस्त्र के ऊपर तो हमने षोडश मातृका का, सफेद वस्त्र पर हमने नवग्रहों का और कलश इत्यादि सबका पूजन कर लिया, ठीक है ना। अब एक चौकी, उस पर आप अष्टदल भी बना सकते हो, अष्टदल नहीं बनाओ तो कोई दिक्कत नहीं है। एक उसके ऊपर आ, मतलब बड़ी कोई आ, आपके पास में थाली हो, जो थाली होनी चाहिए काशी या तांबे की या पित्तल की, है ना, वो थाली स्थापित करी। उस थाली में अष्टदल बना करके उसके ऊपर आप जो है, आप कोई विग्रह लेकर के आए हो लक्ष्मी का, तो वो लक्ष्मी का विग्रह स्थापित करो। आपके घर में पुराने सिक्के हो, चांदी इत्यादि, सोना चांदी जितना हो ना, वो वहां पे रख लो, ठीक है। पुराने सिक्के हो जो आप तिजोरी में रखते हो, जो आप उनको लक्की मानते हो कि भाई ये हमारे घर में तिजोरी में रहने चाहिए, उन सबको भी वहां रख लो, ठीक है। यानी जितनी भी धन संपदा है ना, सारी वहां रख लो, सबका पूजन होना है, तो सब सारी संपदा वहां रख ली। गाड़ी है आपके पास में तो गाड़ी की चाबी को धोकर के भी वहां रख लो, ठीक है। जिस चीज से आप व्यापार करते हो वो भी वहां पर स्थापित कर लो। सो, सोचो अगर आप लैपटॉप से केवल पूजन यजन, लैपटॉप से आप अपना व्यापार करते हो तो लैपटॉप को भी प्रोंछन करके उसको और उसको भी पास में या नीचे कहीं भी आप उनको भी रखो, क्योंकि उनके भी पूजन होना चाहिए। जिससे हमारी आवक है, जिससे हमारी आवक है ना, उसका पूजन अवश्य करना है, ठीक है। तो ये आपने वहां पर करी, ये सब सामग्री वहां पर रख ली, ठीक है। अब अपन को पूजा प्रारंभ करनी है। तो सबसे पहले
आपकी आवाज कट रही है।
हाथों में गंध अक्षत पुष्प लो, गंध अक्षत पुष्प लेकर के सबसे पहले माँ लक्ष्मी का हम ध्यान करते हैं। हे स्थिर लक्ष्मी,
आवाज कट रही है, आवाज कट रही है।
वीडियो वीडियो, ओ प्रभु प्रभु प्रभु, ऑडियो ऑफ रखिए, ऑडियो ऑफ रखिए, आज थोड़ा सा मामला मैटर अलग है, हाँ ऑडियो ऑफ रखो भाई, ठीक है। तो हाथों में गंध अक्षत पुष्प लेकर के अब सबसे पहले माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हैं। चलिए, ओम।